हम जो बिजनेस करते हैं तो इनकम के बारे में सोचकर करते हैं। तो दाना मिश्रण में मैंने वही चीजें ली हैं जो कि कम से कम बजट में एक बैलेंस डाइट बनाकर रखे, जिससे कि हमारे बकरे बकरियों को प्रॉपर मात्रा में प्रोटीन और कार्ब्स मिलता रहे, जिससे वो अच्छी ग्रोथ करते रहें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने Ojas goat farm Madhya Pradesh में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बकरे बकरियों के दाना मिश्रण के बारे में। जैसा कि आपने कई वीडियोस देखे होंगे जिसमें दाना मिश्रण तो बनते हुए दिखाया है, पर कभी ये नहीं बताया है कि किस मौसम में कौन सा दाना अपने बकरे बकरियों के लिए सही रहेगा, कौन से मौसम में कौन सा दाना खिलाना चाहिए। आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी बैलेंस डाइट देने वाला हूं जिसके अंदर आपको तीन तरह के जो मौसम होते हैं उन तीनों मौसम के अकॉर्डिंग आपको दाना मिश्रण बताऊंगा। क्योंकि bakri पालकों की जो सबसे बड़ी समस्या है वो यही है कि अगर हम सर्दी के मौसम में दाना खिला रहे हैं, वही क्या हम गर्मी में भी खिलाएं या वही हम वर्षा ऋतु में भी खिलाएं। तो मौसम के अकॉर्डिंग जो बैलेंस डाइट सही होनी चाहिए, जो मैं अपने farm पे अप्लाई करता हूँ, जिस मौसम के हिसाब से दाना बनाकर अपने बकरे बकरियों को खिलाता हूँ, वही दाने की डाइट आज आपको मैं बताने वाला हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने हमारे farm पर एक आहार चक्र बना रखा है। जैसा आपने पिछले वीडियो में देखा था, हमने आपको एक फसल चक्र दिखाया था, जिस फसल चक्र के अंतर्गत हमने आपको मंथ वाइज चारों को डिवाइड किया था कि आप कौन सा हरा चारा किस मंथ में उगा सकते हैं। उसी तरह हमने ये देख रहे हैं आप आहार चक्र, ये आहार चक्र हमने बनाया है जिसके अंतर्गत हमने सारे मंथ वाइज दाना मिश्रण जो बनाते हैं हम उसे मंथ वाइज डिवाइड कर रखा है। कौन सा दाना हमें किस मंथ में खिलाना है या किस दाने को किस मंथ से लेकर किस मंथ तक देना है, उस हिसाब से। जैसा कि आप लोग जानते हैं तीन तरह के मौसम होते हैं, वर्षा ऋतु, शीत ऋतु एंड ग्रीष्म ऋतु। इन तीनों मौसम का एक सबसे बड़ा जो समस्या होती है हमारे bakri पालक भाइयों की कि जो दाना हमने बारिश के मौसम में खिलाया था, क्या उसे ही हम गर्मी के मौसम में खिला सकते हैं या क्या उसे हम ठंड के मौसम में भी खिला सकते हैं। तो ये सबसे बड़ा एक कंसर्न था, एक समस्या थी कि हमें कौन से महीने में कौन सा दाना खिलाना चाहिए, क्योंकि दाने को जब हम मौसम के अकॉर्डिंग खिलाएंगे तो हमारे जो बकरे बकरियां हैं उनके लिए बहुत फायदेमंद होगा। क्योंकि जो दाना हम गर्मी में खिलाते हैं वो दाना हम बारिश में नहीं खिला सकते, क्योंकि गर्मी में हम हेवी दाना खिलाते हैं, बारिश में हमें थोड़ा सा हल्का दाना खिलाना पड़ता है जिससे कि डाइजेशन की समस्या ना आए। वो आगे बताऊंगा मैं आपको कि वो कौन सा दाना क्यों खिलाना चाहिए। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने मंथ वाइज पूरे दाने को डिवाइड कर दिया है। अब मैं आपको डिस्क्राइब कर देता हूं कि कौन कौन सा दाना आपको लेना है, और आप चाहें तो उसकी जगह कोई दूसरा दाना भी ले सकते हैं, जो मैं आपको बता देता हूं। कि देखिएगा, हम जो है तीन तरह के मौसम है। अभी जैसा कि आपको मालूम है कि वर्षा ऋतु बारिश का मौसम आने वाला है, उस हिसाब से हम बारिश के मौसम से स्टार्ट करते हैं कि जुलाई से अक्टूबर जो है एक टेंटेटिव जो मंथ चलते हैं कॉमन से, जुलाई से अक्टूबर तक बारिश रहती है और कभी कभी आगे पीछे हो जाती है थोड़ी बहुत, पर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब अपना दाना जो है जुलाई से अक्टूबर के अकॉर्डिंग बनाए, जिसमें हमने कुछ कंटेंट ले रखे हैं, कुछ अनाज लिए हैं, क्योंकि पहला अनाज जो है गेहूं है, दूसरा अनाज मक्का है, तीसरा चने का छिलका, चौथा जौ। और सप्लीमेंट की अगर बात करें तो नमक, खड़िया मिट्टी और मिनरल मिक्सचर।
अब इसके अंदर जो है खड़िया एक नया नाम आया है आपके सामने। जब मैंने पहली बार इसका नाम सुना, किसी ने मुझे सजेस्ट किया कि आप खड़िया यूज इस्तेमाल कर सकते हैं दाने के अंदर। जब उसके कंटेंट देखे गए तो ये कैल्शियम से भरपूर पाया गया। कहीं ऐसे bakripalan के जो कि खड़िया मिट्टी का इस्तेमाल करते हैं। आप स्क्रीन पर देख पाएंगे कि ये मिट्टी किस तरह से दिखती है, जो कि आप भी बाजार से ला सकते हैं। और ये जो खड़िया मिट्टी है बहुत ही इजीली आपको किसी भी पंसारी की दुकान, किराने की, राशन की दुकान पर मिल जाएंगी। उसके बाद जो मिनरल मिक्सचर है किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। नमक आप हम जो सफेद नमक खाते हैं वही लें, ज्यादा अच्छा है। बाकी नमक के ऊपर वीडियो मैंने बना रखा है और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा मैं, आप जाकर देख सकते हैं। उसके बाद जैसा आपने देखा गेहूं, मक्का, चने का छिलका। अभी जैसे कि वर्षा ऋतु है तो बारिश के मौसम में जो क्या होता है कि हमारा जानवर farm के अंदर ज्यादा रहता है। हम क्या करते हैं, जब farm के अंदर का, जैसे कि आपने farm के अंदर का वीडियो देखा हमारा, जो पार्टीशन होता है, अंदर रूम होता है, उससे डबल हिस्सा बाहर होता है। क्योंकि बाहर जो प्लेइंग एरिया होता है, जानवर जब खाता है तो उसे मस्ती करने के लिए, उछल कूद करने के लिए, अपना दाना पचाने के लिए, अपना भूसा पचाने के लिए उसे काफी ज्यादा मशक्कत करनी पड़ती है, तब जाकर उनका दाना और भूसा पचता है। पर बारिश के मौसम में क्या होता है कि जब वो दाना हम उसको हेवी अगर खिला देंगे तो जब वो अंदर ही अंदर रहेगा, पानी की वजह से वो बाहर नहीं आ पाएगा, तो उसके डाइजेशन में इशू हो जाएगा, जिससे कि उसको अपच हो सकता है, गैस हो सकती है, उसको लूज मोशन भी हो सकते हैं। उस अकॉर्डिंग हमने जो है बहुत ही हल्का दाना लिया है, जैसे चने का छिलका, आप जो लिमिटेड मात्रा में मिला सकते हैं। अगर परसेंटेज की बात करूं तो हम जो है गेहूं 30% ले सकते हैं। मैं आपको जो रेशो बता रहा हूं 1 क्विंटल का बता रहा हूं, 100 किलो का, उसमें 30 किलो आप गेहूं ले लें, मक्का 50 किलो तक ले सकते हैं, चने का जो छिलका है वो आप 10 किलो लें, और जो जौ है, जौ को आप 10 किलो ले सकते हैं। बाकी जो हमारे सप्लीमेंट्स आते हैं बाहर, जिनमें मिनरल मिक्सचर, नमक और खड़िया होती है, ये आपका एडिशनल रहेगा। जैसे कि नमक आपको 1 क्विंटल पे 1 किलो मिलाना है, खड़िया आपको 5 किलो मिलानी है। आप खड़िया अगर चाहें तो 5 से 7 किलो तक भी मिला सकते हैं, क्योंकि ये कैल्शियम है, इसका कोई भी नुकसान नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। वैसे तो हम कैल्शियम जो है जानवरों को और भी अलग तरीके से देते हैं, जैसे कैल्शियम मार्केट से लाते हैं लिक्विड, घर पर चूने का बनाते हैं, पर साथ में हम ये भी दें जिससे कि अगर हम लोग कैल्शियम की पूर्ति ना कर पाए जानवरों की तो वो इससे हो जाएगी। मिनरल मिक्सचर जैसे आपको बताया कोई भी अच्छी कंपनी का ले सकते हैं। तो गेहूं और मक्के का जो रेशो है 50 और 30 का, आप उसे ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, आपके सिटी के अकॉर्डिंग कौन सा अनाज आपके यहाँ सस्ता है। दूसरा हम बात करें शीत ऋतु की। जी हाँ, जब ठंड का मौसम आता है तो उस मौसम में जो है नवंबर से फरवरी तक चलता है। इसके अंदर हमने जो कॉमन अनाज है गेहूं और मक्का, ये जो अनाज है आपको हर मौसम में चलाना है, क्योंकि गेहूं और मक्का जो है आपका फाइबर, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, इन तीनों जो है मिनरल्स और जो प्रोटीन से चीजें होती हैं, कंटेंट होते हैं, उनसे भरपूर है। तो ये आपको ऊपर नीचे अप डाउन करके कोई भी परसेंटेज आप इसका ले सकते हैं, 50-50 भी ले सकते हैं, 50-30 भी ले सकते हैं, उस हिसाब से आपको ये तो लेना ही है। इसके बाद हम जो है इसमें चने की चूरी ऐड कर लेते हैं।
ठंड का जो मौसम होता है उसके अकॉर्डिंग हम चने की चूरी ऐड कर लेंगे, जिसमें कि काफी अच्छा प्रोटीन पाया जाता है। फिर हम बात करें अगला अनाज जो है वो है बाजरा। जैसे कि ठंड का मौसम होता है, ठंड में हमारे जो बकरे बकरियां होती हैं उन्हें सर्दी बहुत ज्यादा होती है, उन्हें फीवर भी आता है। जब सर्दी जुकाम होता है तो फीवर आता है। तो सर्दी जुकाम, खांसी आना, इस तरह के कई वायरल जो इन्फेक्शन होते हैं वो ठंड में होते हैं। तो हम लोग जो है बाजरा इस्तेमाल करेंगे। बाजरा जो होता है इसकी तासीर जो होती है गर्म होती है। तो हम अगर बाजरा, जैसे कि मैंने बाजरे के ऊपर एक वीडियो बना रखा है, आप जाकर हमारे चैनल पर देखेंगे तो मिल जाएगा। उसमें जो है बाजरा के प्रॉपर आपको डोज दे रखा है कि एक जानवर को कितना बाजरा और कैसे खिलाना है। बाकी आपको बाजरा जो है आप चाहे तो दाने में मिला खिला सकते हैं, आप चाहे तो इसे बॉईल करके भी खिला सकते हैं। उसके बाद जो है हमारा सप्लीमेंट मेन सेम है, नमक है, खड़िया, मिनरल मिक्सचर, ये सभी में सेम मिलेगा आपको। उसके बाद हम बात करें तो ग्रीष्म ऋतु जो गर्मी का मौसम होता है उसके अकॉर्डिंग हमने गेहूं मक्का सेम लिया है। अभी अगर हम बात करें आगे तो हमने इसमें खल ऐड किया है, क्योंकि क्या होता है गर्मी के मौसम में जानवर पानी, कुछ जानवर अच्छे पीते हैं, कुछ कम पीते हैं, तो इसमें हमने खल ऐड किया। खल क्या होता है, जब जाता है शरीर के अंदर जानवर के तो उसे प्यास भी लगती है, क्योंकि ये जो है खल कई तरह के होते हैं, जैसे कपास का खल हो गया, हमारा सरसों खल है, उसके बाद हमारा मूंगफली का खल हो जाता है। पर इसके अंदर मैं खल में किसी भी खल का नाम नहीं लूंगा कि आपको कौन सी खल देनी है। जिस समय आप दाना मिश्रण बना रहे हैं उस समय आपके सिटी में आपके आसपास जो खल सस्ती हो वही आप मिलाए। मैं उन लोगों की तरह नहीं बोलूंगा कि आप खल में आप मूंगफली की खल मिलाइए, क्योंकि मूंगफली का खल का जो रेट है, जो प्राइस है, वो 5,000 से लेकर 6,000 रुपए क्विंटल तक चलता है, मतलब कि 50 से 60 रुपए किलो तक चलता है। तो इतना महंगा अगर आप खल अपने बकरे बकरियों को खिलाएंगे तो आप इनकम क्या लेंगे, क्योंकि हम जो बिजनेस करते हैं तो इनकम के बारे में सोचकर करते हैं। तो दाना मिश्रण में मैंने वही चीजें ली हैं जो कि कम से कम बजट में एक बैलेंस डाइट बनाकर रखे, जिससे कि हमारे बकरे बकरियों को प्रॉपर मात्रा में प्रोटीन और कार्ब्स मिलता रहे, जिससे वो अच्छी ग्रोथ करते रहे और जो है हमारा कम बजट में अच्छा दाना बन जाए। ये वही दाना मिश्रण है जो कि हम लोग हमारे farm पर फॉलो करते हैं। तो हम बात कर रहे थे ग्रीष्म ऋतु गर्मी के मौसम की, जिसमें हमने खल ऐड किया है। उसके बाद हम इसमें चने की चूरी भी ऐड करेंगे। अगला जो है हम इसमें चोकर ऐड करेंगे। चोकर हम लोगों ने इसलिए ऐड किया है कि चोकर जो कि गेहूं से बनता है, आप चाहे तो खुद से भी घर पे बना सकते हैं और नहीं तो मार्केट में जो है बना बनाया मिलता है। अब मार्केट में जाएंगे तो चोकर, मक्का, गेहूं, ये जो तीन तरह की चीजें हैं ये कि 20 से 25 रुपए किलो के अंदर आ जाती हैं। तो इन तीनों चीजों में जो है सबसे महत्वपूर्ण गेहूं मक्का तो है ही, इसके साथ चोकर बहुत ही खास चीज है। देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको दिखाया कि नए जानवर को सेट करने के लिए उसको भूसे में मिलाकर चोकर को खिलाएं। चोकर में जो है बहुत ही ज्यादा अधिक मात्रा में प्रोटीन और कार्ब्स होता है, जो कि बहुत ज्यादा फायदेमंद है। इससे जो है हमारे जानवर के अंदर फैट बहुत ही स्पीड से बढ़ता है, मांस जिसे हम बोलते हैं, मांस बहुत अच्छा होता है, जिससे कि हमारा जानवर बहुत अच्छी ग्रोथ करता है।
उसके बाद सेम हम लोग नमक लेंगे, खड़िया मिट्टी लेंगे और मिनरल मिक्सचर लेंगे। खड़िया मिट्टी में अगर किसी को किसी तरह का भी कोई समस्या है कि खड़िया मिट्टी क्या होती है, भी दाने में किसी भी तरह की समस्या हो, आप हमें मैसेज करके सवाल जवाब कर सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि हम लोगों ने जो है तीनों मौसम के हिसाब से मंथ बना रखे हैं और मंथ वाइज हम लोगों ने पूरे दाने को डिवाइड कर रखा है। अब मैं आपको बता दूं कि मैं ये नहीं बोलूंगा कि आपको इसी दानों को फॉलो करना है या इस दाने को चार्ट को आपको हमेशा फॉलो करना है। मैं अपने farm पर जो इस्तेमाल करता हूं अपने बकरे बकरियों के लिए, ये वही है जो कि मैंने चाहा कि <clears throat> जो लोग हम इस्तेमाल करते हैं वही आपको बताएं। इस अकॉर्डिंग ये चार्ट बनाकर आपको दाना मिश्रण के बारे में जानकारी दी। और ये जो दाना मिश्रण है ये फुल बैलेंस डाइट है जो कि हम लंबे समय से हमारे bakri farm में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप भी इसे अपने bakri farm में इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि आपके भी जानवरों की ग्रोथ अच्छी हो, उसका वजन अच्छे से बढ़े और आपकी इनकम अच्छी हो। ये सब चीजें तभी होगी कि वजन भी बढ़े, इनकम भी हो, जबकि आप लो बजट में कम कॉस्ट में आप अपने जानवरों को दाना मिश्रण देंगे। अगर आप इसी के अंदर जब कोई, जैसे कि खल है, बहुत ही महंगा आइटम है, बहुत महंगा अनाज ही है, बाकी चीजें भी बहुत, कुछ चने की चूरी अगर हम लें तो 25 से 30 रुपए किलो में ये जाती है, पर उतना कॉस्टली नहीं है, इतना महंगा नहीं है जितना कि खल है। तो कुछ चीजें हैं इसके अंदर जो महंगी भी हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंग उसे आप अदर जो दूसरा अनाज है या दूसरा सप्लीमेंट है उससे रिप्लेस कर सकते हैं, जिससे कि आपका दाना 25 रुपए के अंदर रहना चाहिए। जी हाँ, ध्यान रखिएगा, आप कोई भी दाना बनाए आपका दाना 25 रुपए किलो के अंदर टोटल बन जाना चाहिए। जैसे कि हम बात करें कि पहला हमने जो मंथ लिया वर्षा ऋतु, बारिश का मौसम, इसमें जितने भी दाने हैं ये सारे दाने मिलाने के बाद में, सारे अनाज, मिनरल मिक्सचर, सारे सप्लीमेंट मिलाने के बाद में आपका दाना जो है, दाना मिश्रण 1 किलो 25 रुपीज से ऊपर नहीं जाना चाहिए। क्योंकि अब 25 रुपए किलो का दाना बनाएंगे तो आपका जो कॉस्ट है बकरे बकरियों का वो 3000 से लेकर 4000 के बीच में रह जाएगा, जिससे कि आप उस पर काफी अच्छी इनकम कर सकते हैं। तो ऐसे ही आप bakripalan से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। अगर किसी तरह के कोई सवाल जवाब करना चाहते हैं आप, तो हमारे comment बॉक्स में आकर आप मैसेज कर सकते हैं, जिससे कि आपकी समस्या का समाधान हम दे सकें। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि समय से आपको bakripalan से जुड़ी हुई जानकारी मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।